Welcome back. जैसे आप सभी को पता है, Amazon और Flipkart की दिवाली Sale बस ऑलमोस्ट शुरू होने वाली है। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम जानेंगे कि आपको इस फेस्टिव सीजन Sale में कौन सी best 55 inch 4K smart TV buy करनी चाहिए आपके बजट और आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर मैंने आप सभी के लिए कुछ best 55 inch 4K TV select करे हैं अलग अलग बजट में। तो ये मैटर नहीं करता है आपका बजट चालीस हज़ार हो, पचास हज़ार हो या फिर अस्सी हज़ार हो, मैंने हर एक बजट रेंज को कवर किया है इस वीडियो में। इसी के साथ वीडियो को मैंने काफ़ी सिंप्लीफाइड वे में बनाया है। वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। स्टिल कोई भी डाउट है या फिर कंफ्यूजन है तो आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आईडी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप वहां पर मुझे अपनी रिक्वायरमेंट एंड आपका बजट बताइए एंड फिर हम मिलकर डिसाइड करेंगे कि आपके लिए कौन सी टीवी बेस्ट निकल कर आती है। एंड अगर आपको आंसर मिल जा रहा है तो आप डीएम ना कीजिए, लेकिन अगर नहीं मिल रहा है तो ही कीजिए, because बहुत सारे डीएम्स आ रहे हैं तो मुझे ध्यान रखना है कि जो जिनको ज़्यादा ज़रूरत है उनको मैं पहला प्रेफरेंस दूँ। लेकिन मैं आपको रिप्लाई करूँगा, सबको रिप्लाई करूँगा, ट्राई करूँगा कि बारह घंटे के पहले रिप्लाई कर दूँ एंड Sale आपसे नहीं मिस होने दूंगा, इतनी यहाँ पर मैं गारंटी लेता हूँ। बाकी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, ये सब आपको पता ही है। टीवीज जो भी मैं आपको बताने वाला हूँ इनकी जो बाइंग लिंक्स है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। 65 इंच 4K TVs के लिए मैं अलग से वीडियो नहीं बनाने वाला हूँ because time नहीं है उसके लिए। तो 65 इंच की जो लिस्ट है रिकमेंडेड टीवीज की वो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउट है तो आप मुझसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और 43 इंच 4K TVs की वीडियो ऑलरेडी मैंने चैनल पर अपलोड कर दी है, तो आप उसे भी चेकआउट कर सकते हैं। अब वीडियो को यहाँ पर हम फाइनली शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम शुरू करते हैं 40,000 के बजट से। अगर आपका बजट 40,000 है या फिर उससे कम का है तो कौन सी best 55 inch 4K TVs आपको बाय करनी चाहिए। तो इस अंडर 40 के कैटेगरी में जो पहली टीवी मैं आप सभी को रेकमेंड करूंगा वो है नोकिया 2020। ये टीवी 2020 के एंड में लॉन्च करी गई थी नोकिया ब्रांड की तरफ से। टीवी काफ़ी अच्छी है। इस टीवी में आपको 400 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। वीए पैनल दिया गया है इस टीवी में, डीलिट बैकलाइटिंग, कॉन्ट्रास्ट रेशियो काफ़ी अच्छा है। ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी टीवी में काफ़ी अच्छी देखने मिल जाती है। 48 वॉट की ऑन की पावर्ड स्पीकर्स दिए गए हैं। एंड्रॉइड टीवी 9 का सपोर्ट मिलता है। Two G B RAM, sixteen G B internal storage यहाँ पर देखने मिल जाती है। और इस Sale में ये टीवी मेरे हिसाब से आपको 40,000 या फिर उससे कम के प्राइस में देखने मिलने वाली है। लिंक आप एक बार क्लिक करके देख लेना, आपको एग्जैक्ट प्राइसिंग पता चल जाएगी अगर आप ये वीडियो Sale के दौरान देख रहे हैं तो। तो पहला नंबर पे ये टीवी मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा। इसका और एक अपग्रेडेड वर्जन 2021 वाला लॉन्च किया गया है। 2020 और 2021 का जो लुक और डिज़ाइन है वो सेम है, लेकिन 2021 वाले में काफ़ी चीज़ें अपग्रेड करी गई है। लेकिन 2020 वाला मॉडल भी चालीस हज़ार रुपये के बजट में काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आता है। सेकंड नंबर पर जो टीवी मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा वो है motorola ZX Pro। इस टीवी में आपको LG का IPS panel दिया गया है। तो सपोज आपकी रिक्वायरमेंट है IPS panel की, तो मेरे हिसाब से motorola ZX Pro एक बहुत ही बेहतरीन टीवी है IPS panel के हिसाब से। इस टीवी में आपको लगभग वही 350 टू 400 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। टीवी में कॉन्ट्रास्ट रेशो IPS panel के हिसाब से अच्छा है। कलर्स काफ़ी अच्छे देखने मिलते हैं, कलर्स काफ़ी पंची देखने मिलते हैं। इसके अलावा टीवी में आपको डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल जाता है। 50 वॉट के स्पीकर्स दिए गए हैं। Android TV 10, two G B RAM, thirty two G B internal storage, dual band WiFi और टीवी के साथ में आपको एक गेम पैड भी फ्री दिया जाता है। तो मेरे हिसाब से मोटोरोला की टीवी काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है। और अगर आपकी रिक्वायरमेंट IPS panel की है तो डेफिनेटली आपको motorola ZX Pro ही कंसिडर करना चाहिए। ये टीवी भी आपको लगभग 39 टू फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ के बजट में देखने मिल जाएगी। इसके बाद थर्ड नंबर पे जो टीवी मैं आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है और आप फिर भी एक अच्छी टीवी लेना चाहते हैं जिसमें आपको पिक्चर क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ ना करना पड़े, तो आप Hisense A seventy one F या फिर व्यू अल्ट्रा फोर के या फिर व्यू प्रीमियम फोर के, ये तीनों ही टीवीज एग्जैक्टली सेम है एंड, uh, कोई मेजर डिफरेंस नहीं मिलता है। तो इन तीनों टीवीज़ में से आपको जो भी टीवी सस्ती मिले आप उसे बाय कर सकते हैं। मेरे हिसाब से यहाँ पर जो हाईसेंस व्यू का 55 इंच वाला वेरिएंट है वो आपको Sale के दौरान थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ का देखने मिल जाएगा। मैं इनकी जो बाइंग लिंक्स है वो भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो आप चेकआउट कर सकते हैं एग्जैक्ट प्राइसिंग क्या है। मेरे हिसाब से हाईसेंस एंड व्यू दोनों काफ़ी अच्छे ऑप्शन निकल कर आते हैं। इनमें आपको 400 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, एच डी परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी है, डॉल्बी विजन का सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने मिल जाता है। हाईसेंस के टीवी में आपको डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट देखने मिलता है। थर्टी वॉट के स्पीकर्स हैं, dual band wifi, Android TV nine यहाँ पर आपको देखने मिल जाता है। काफ़ी अच्छी टीवी है एंड अगर आपका बजट थर्टी एट के आसपास है तो आप इसे ही कंसिडर कर सकते हैं। फोर्थ नंबर पर जो टीवी मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा वो है तोशिबा you five zero five zero. ये जो टीवी है दोस्तों, अगर मैं पिक्चर क्वालिटी की बात करूँ तो इस टीवी की पिक्चर क्वालिटी जितने भी मैंने ऊपर वाले टीवीज रिकमेंड करे हैं उनसे काफ़ी अच्छी है। लेकिन ये टीवी लास्ट में रखने का रीज़न, मैं तो इसे रखना नहीं चाहता हूँ बिकॉज रखने का रीज़न ये है कि इस टीवी में आपको एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं मिलता है, इसलिए बहुत से लोग इस टीवी को अवॉइड करते हैं। लेकिन इस टीवी की जो पिक्चर क्वालिटी है, जो एच डी आर परफॉर्मेंस है, वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। तो सपोज अगर आपकी रिक्वायरमेंट कुछ ऐसी है, आपका बजट लिमिटेड है और आप एक ऐसी टीवी लेना चाहते हो जिसमें आपको पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिले और आप टीवी में डीटीएच या फिर सेटअप बॉक्स के थ्रू कंटेंट एंजॉय करोगे, और अगर आपको ऑनलाइन कंटेंट देखना है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा यूट्यूब, नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो और जी फाइव ऐप्स ही यूज़ करने वाले हो, तो उस केस में तोशिबा एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है। इसमें आपको वीडा ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है, जैसे कि सैमसंग में उनका टाइजन ओएस है, एलजी का वेब ओएस है, वैसे तोशिबा का वीडा ओएस है। इसमें प्रॉब्लम यह है कि ये काफ़ी अच्छा है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम यह है कि लिमिटेड ऐप्स का सपोर्ट मिलता है। जैसे कि मैंने बताया नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो, यूट्यूब और जी फाइव का ही सपोर्ट दिया गया है। सारे के सारे ऑफिशियल ऐप्स हैं, तो ऐप में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। फोर के आप स्ट्रीम कर सकते हो, डॉल्बी विजन भी आप यहाँ पर स्ट्रीम कर सकते हो, तो क्वालिटी वाइज कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, लेकिन ऐप्स का सपोर्ट लिमिटेड है। तो अगर आपके लिए इतना काफ़ी है देन डेफिनेटली आप तोशिबा को भी कंसिडर कर सकते हैं। या फिर और एक कॉम्बिनेशन आप यूज़ कर सकते हैं, फ्यूचर में आप चाहें तो आप जो है गूगल टीवी स्टिक रियलमी का है वो बाय करके इस टीवी को पूरा गूगल टीवी में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो भी एक अच्छा ऑप्शन है। तो ये है टॉप फोर बेस्ट टीवीज जो कि चालीस हज़ार रुपये के बजट में आपको देखने मिल जाएंगे। यहाँ पर आप सभी का और एक क्वेश्चन आएगा कि ये जो ब्लपंग की टीवी है वो लेना सही होगा कि नहीं। देखिए ब्लपंग को अगर और हम अगर motorola zx pro को कंपेयर करें, बिकॉज दोनों टीवीज में आईपीएस पैनल दिया गया है, तो मेरे हिसाब से मोटोरोला थोड़ा सा बेहतर ऑप्शन निकल कर आता है, तो आपको मोटोरोला प्रेफर करना चाहिए। मोटोरोला नहीं लेना चाहते हो तो देन आप आईपीएस पैनल में ब्लपंग भी ले सकते हैं। तो ये है कुछ best 4K TVs 55 inch में जो कि चालीस हज़ार रुपये के बजट में देखने मिल जाते हैं। अब चलिए बजट को थोड़ा सा और बढ़ाते हैं। तो सपोज अगर आपका बजट पचास हज़ार रुपये तक का है तो उस केस में आपको कौन सी बेस्ट टीवीज बाय करनी चाहिए। अब जो टीवीज मैंने आपको पहले रिकमेंड करे थे उनसे अच्छे टीवीज ये वाले निकल कर आते हैं, लेकिन अगर आपका बजट लिमिटेड है देन आप उन टीवीज को कंसिडर कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ी सी बेहतर पिक्चर क्वालिटी और बेहतर स्पेसिफिकेशंस देखने मिलेंगे, बट आप उनको भी कंसिडर कर सकते हैं। बजट अच्छा है देन आप इन टीवीज को कंसिडर कीजिए। तो अंडर फिफ्टी के कैटेगरी में जो पहली टीवी मैं आप सभी को रेकमेंड करूंगा वो है नोकिया 2021 Smart tv. यहाँ पर आपको दो वेरिएंट्स देखने मिलते हैं, पहला है Nokia T five two X और दूसरा है T eight P. Two T five two X की बात कर लेते हैं तो ये कंप्लीटली न्यू Smart tv है नोकिया की तरफ से। वी पैनल दिया गया है, चार फोर हंड्रेड निट्स की ब्राइटनेस यहाँ पर मिलती है, डीलेट बैकलाइटिंग, फाइव थाउजेंड इस टू वन का कॉन्ट्रास्ट रेशियो। टीवी में आपको ब्लैक कलर्स काफी डीप देखने मिलेंगे, ब्राइटनेस भी इस प्राइस पॉइंट में काफी अच्छी देखने मिल जा रही है। एंड इसके अलावा टीवी में आपको डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट दिया गया है, जे बी एल स्पीकर्स मिलते हैं सिक्सटी वॉट के, तो ऑडियो भी अच्छी होने वाली है। एंड्रॉइड टीवी इलेवन दिया गया है, two G B RAM, sixteen G B internal storage, G P U भी काफ़ी एडवांस यहाँ पर मिल जाता है, डुअल बैंड वाईफाई और ई आर्क पोर्ट का भी सपोर्ट आपको नोकिया के इस टीवी में दिया गया है। इस टीवी की जो प्राइसिंग है वो फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है, जहां पर आपको 55 इंच का स्क्रीन साइज देखने मिल जाएगा। यहां पर और एक मॉडल है, जैसे कि मैंने कहा, वो है टी एट पी। आपको याद होगा अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने जो अंडर फोर्टी एक सेक्शन में जो पहली टीवी रिकमेंड करी थी वो है नोकिया 2020। तो बस उसी नोकिया 2020 को अपग्रेड किया गया है और उसका जो अपग्रेडेड वेरिएंट है उसका नाम है नोकिया टी एट पी। दिखने में दोनों ही टीवी सेम है, लास्ट ईयर जैसा ही लुक और डिज़ाइन है, बस यहाँ पर आपको जो कमियां हैं वो इंप्रूव करके दी गई हैं। लाइक यहाँ पर आपको डॉल्बी विजन का सपोर्ट ऐड करके दिया गया है, लेटेस्ट ओएस दिया गया है, जीपीयू यहाँ पर इंप्रूव किया गया है, डुअल बैंड कनेक्शन यहाँ पर दिया गया है। तो ये सब चीज़ें जो है यहाँ पर इंप्रूव करके दी गई हैं, तो आप इसे भी कंसिडर कर सकते हैं। अब टी फाइव टू एक्स और टी एट पी में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बस डिफरेंस यही है कि जो फाइव टू एक्स है उसमें आपको सिक्सटी वॉट के स्पीकर्स मिलते हैं और इसमें आपको जो है फोर्टी एट वॉट के स्पीकर्स मिलते हैं, बस इतना डिफरेंस है, बाकी कोई मेजर डिफरेंस नहीं है। दो तीन हज़ार बचा के आप टी एट पी भी ले सकते हैं। इसके बाद सेकंड नंबर पर कौन सी टीवी आपको लेनी चाहिए? सेकंड नंबर पर जो टीवी मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा वो है मोटोरोला रेव्यू। ये टीवी भी आपको मेरे हिसाब से Sale के दौरान फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक देखने मिल सकती है। इस टीवी की जो लुक है वो काफ़ी बेहतरीन है। यहाँ पर आपको एडीएस पैनल दिया गया है। ADS panel kind of IPS panel जैसा होता है। यहाँ पर आपको व्यू एंगल्स भी अच्छे मिलते हैं और आईपीएस पैनल के कंपैरिजन में थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट रेशियो थोड़ा बेहतर मिलता है। तो ये आईपीएस और वीए का कॉम्बिनेशन आप बोल सकते हैं। टीवी में आपको कलर्स काफ़ी अच्छे देखने मिलते हैं, डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस आपको सपोर्ट मिल जाता है। यहाँ पर फिफ्टी वॉट के स्पीकर्स दिए गए हैं, एंड्रॉइड टीवी इलेवन नहीं सॉरी टेन का सपोर्ट मिलता है, two G B RAM, thirty two G B internal storage. तो काफ़ी अच्छी टीवी निकल कर आती है ये मोटोरोला रिव्यू। अब हो सकता है आपका कंफ्यूजन हो कि मोटोरोला लेना चाहिए या फिर नोकिया लेना चाहिए। देखिए, अगर आपकी रिक्वायरमेंट वी ए पैनल की है देन उस केस में आप नोकिया बाय कर लीजिए, वहाँ पर वो कॉन्ट्रास्ट रेशियो थोड़ा सा बेहतर मिलेगा। अगर आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि आपको थोड़ा सा वाइड व्यू एंगल चाहिए, आप चाहो चाहते हो कि थोड़ा सा अगर साइड से भी टीवी बैठ के देखें, थोड़ा एक्सट्रीम एंगल पर भी जाएँ तो अच्छी पिक्चर क्वालिटी मिले, तो उस केस में आप जो है मोटोरोला रिव्यू ले सकते हो। वहाँ पर कॉन्ट्रास्ट रेशियो से थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, बट उस केस में मोटोरोला आपके लिए अच्छा ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं यहाँ पर हम थर्ड नंबर पर। अगर आपकी प्रायोरिटी पिक्चर क्वालिटी और धमाकेदार ऑडियो क्वालिटी है, द नेक्स्ट टीवी आप ले सकते हो हाइसेंस टोर्नाडो और व्यू सिनेमैक्स। दोनों सेम टीवीज हैं, जो आपको बेहतर प्राइस पर मिल जाए आप उसे ले सकते हैं। वेल, हाइसेंस टोर्नाडो की बात करी जाए तो 400 निट्स की ब्राइटनेस, काफ़ी अच्छी picture quality, V A panel, H D R performance काफ़ी अच्छी है। इन टीवीज़ को मैंने खुद तीन से चार महीने तक पर्सनली यूज़ करा है और उसके बाद ही मैं रिकमेंड कर रहा हूँ आपको। तो टोर्नाडो की बात करी जाए तो पिक्चर एंड ऑडियो काफ़ी अच्छी मिलती है। यहाँ पर आपको 102 वॉट के जेबीएल स्पीकर्स देखने मिलते हैं। साउंड बार की जरूरत नहीं पड़ने वाली है टीवी में। टीवी में आपको Android nine pi two G B RAM, sixteen G B internal storage, dual band WiFi का सपोर्ट मिल जाता है। तो थर्ड नंबर में मैं इस टीवी को आपको रिकमेंड करूँगा, आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। अब ये टीवी थर्ड नंबर पर क्यों है? बिकॉज इसका जो हार्डवेयर वगैरह है वो उतना ज़्यादा लेटेस्ट नहीं है। अगर हम नोकिया वगैरह की बात करें वहाँ पर हमें लेटेस्ट ओएस देखने मिल रहा है एंड जो प्रोसेसर वगैरह है वो थोड़े एडवांस है। लेकिन अगर आपकी प्रायोरिटी पिक्चर एंड ऑडियो है और आपको बाकी सारे फीचर से ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं है, देन आप जो है हाईसेंस टोर्नाडो को भी कंसिडर कर सकते हैं। इसकी पिक्चर क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। लाइक जैसे जैसी क्वालिटी आपको नोकिया में मिल जाएगी वैसी पिक्चर क्वालिटी यहाँ पर आपको हाईसेंस में भी मिल जाएगी। एंड तो ये थे सारे बेस्ट टीवी जो कि आप पचास हज़ार रुपये के बजट में ले सकते हो। अब चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं क्यूलेड टीवीज बजट कैटेगरी में। देखिए, अगर आपका बजट साठ हज़ार रुपये का है और अगर आप साठ हज़ार रुपये के बजट में एक बेहतरीन क्यूलेड टीवी लेना चाहते हैं, देन उस केस में जो पहली टीवी मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा वो है Hisense U six G. ये हाईसेंस की तरफ से इनकी लेटेस्ट टीवी है। इस टीवी में आपको सिक्स हंड्रेड से लेकर सेवन हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने में आती है। क्यूलेड टीवी है, फुल अरे बैकलाइटिंग मिल जाती है, तो जो ब्लैक कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा डीप देखने मिलेंगे। कॉन्ट्रास्ट रेशो भी इस टीवी का काफ़ी अच्छा है। पिक्चर क्वालिटी के मामले में दी बेस्ट ऑप्शन निकल कर आती है टीवी। ट्वेंटी फोर वाट के स्पीकर्स दिए गए हैं। ऑडियो आउटपुट थोड़ी सी कम है, लेकिन इसके अलावा एंड्रॉइड नाइन आपको मिल जाता है। एंड्रॉइड नाइन नहीं, सॉरी, एंड्रॉइड टेन मिलता है। Two G B RAM, sixteen G B internal storage. तो ओवरऑल टीवी काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है, स्पेशली पिक्चर क्वालिटी के टर्म्स में। साठ हज़ार रुपये में ये टीवी आपकी पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए अगर आप क्यूलेड टीवी लेने वाले हो। देन सेकंड नंबर पर अगर आपका बजट कम है, देन आप जो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में Nokia QLED tv या फिर मोटोरोला QLED tv बाय कर सकते हैं। दोनों टीवीज एग्जैक्टली सेम है। Nokia QLED and Motorola QLED में डिफरेंस यही है कि जो नोकिया की टीवी है उसमें आपको JBL powered speakers देखने मिलते हैं सिक्सटी वॉट के, और जो मोटोरोला की टीवी है उसमें आपको नॉर्मल स्पीकर्स मिलते हैं सिक्सटी वॉट के। तो आउटपुट दोनों में सेम है, बस जो ब्रांड है स्पीकर का वो डिफरेंस यहाँ पर आपको मिलता है। और मोटोरोला टीवी के साथ में आपको एक गेम पैड फ्री मिलता है। बाकी दोनों टीवीज के एग्जैक्ट स्पेसिफिकेशंस हैं, कोई भी डिफरेंस नहीं है और आउटपुट भी आपको सेम मिलेगा। तो कैसे चूज करना है, कौन सा बाय करें, मोटोरोला या फिर नो, नोकिया फिफ्टी फाइव के बजट में। देखिए, अगर आपको गेम पैड फ्री चाहिए तो आप मोटोरोला ले लीजिए। अगर आपको स्पीकर का ब्रांड पसंद अच्छा चाहिए, थोड़ा सा अच्छा ऑडियो क्वालिटी चाहिए तो आप जो है नोकिया ले सकते हैं। बाकी दोनों टीवी में कोई डिफरेंस नहीं है। थर्ड नंबर पर अगर आप इन दोनों टीवीज़ को नहीं पसंद करते हो तो देन आप एम आई कंसिडर कर सकते हो एंड उसके बाद आप टी सेल के क्यूलेड टीवीज़ भी कंसिडर कर सकते हो, बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। नोकिया या फिर मोटोरोला ले लीजिए या फिर आप हाईसेंस ले लीजिए, उनमें आपको बेहतर पिक्चर क्वालिटी मिलेगी। तो ये है कुछ बेस्ट बजट क्यूलेड टीवीज जिनको आप कंसिडर कर सकते हो। इनकी भी लिंक्स आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप डायरेक्टली बाय कर सकते हैं। अब चलिए बात करते हैं प्रीमियम टीवीज की। सपोज आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि आप एक अच्छे ब्रांड की टीवी लेना चाहते हैं लाइक सैमसंग, सोनी या फिर एलजी, जहां पर आप थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करेंगे चलेगा, लेकिन आपको ब्रांड अच्छा चाहिए बिकॉज आफ्टर सेल सर्विस भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड आप विलेज साइड वगैरह में रहते हैं तो स्पेशली मैं रिकमेंड करूंगा कि आप जो है प्रीमियम ब्रांड के ही टीवीज कंसिडर कीजिए, बिकॉज प्रीमियम ब्रांड के सर्विस जो है वो रूरल एरियाज में भी काफ़ी अच्छे होते हैं। तो थोड़ा सा पैसा जाएगा चलेगा, लेकिन सर्विस अच्छी मिलनी चाहिए। वेल, तो इस कैटेगरी में जो पहली टीवी मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा जिसके ऊपर काफ़ी अच्छी डील आपको देखने मिल रही है, वो है L G B X OLED smart TV. जी हाँ दोस्तों, एक लाख रुपए में ये टीवी आपको मिल रही है। जनरली इसकी प्राइसिंग एक लाख बीस हज़ार रुपये होती है, लेकिन Sale के दौरान ये टीवी आपको सिर्फ और सिर्फ एक लाख रुपए में मिल जाएगी। और एल जी जैसे ब्रांड की तरफ से ये टीवी आती है एंड ओलेड डिस्प्ले यहाँ पर आपको मिलने वाला है। काफी अच्छी पिक्चर क्वालिटी होगी। एंड इसके अलावा इस टीवी में आपको Dolby Vision and Dolby Atmos का भी सपोर्ट दिया गया है। और स्पेशली आप गेमिंग वगैरह करना चाहते हैं तो उस केस में भी ये ओलेड टीवी काफी अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है। तो वन लाख का बजट है, 55 इंच में ओलेड टीवी लेना चाहते हैं, एल जी बी एक्स को आप कंसिडर कर सकते हैं। इसके बाद सेकंड नंबर पर जो टीवी मैं आप सभी को रेकमेंड करूंगा 55 इंच की स्क्रीन साइज में, वो है सैमसंग The Frame 2021। ये टीवी आपको Sale के दौरान नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ में देखने मिल जाएगा। ये जो है टीवी है ये QLED TV है, वी ए पैनल दिया गया है, यहाँ पर आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने मिल जाता है। काफ़ी बेहतरीन पिक्चर क्वालिटी, काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस। एंड ये जो टीवी है ये P S five ready smart TV है। अगर आप पी एस फाइव के लिए टीवी लेना चाहते हैं देन ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा पिक्चर एंड ऑडियो भी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है, फोर्टी वाट के स्पीकर्स भी आपको देखने मिल जाते हैं। बाकी सैमसंग की फ्रेम टीवी है तो यूनिक लुक और डिज़ाइन तो आपको मिलता ही है। इसका 2020 वाला मॉडल भी आता है, अगर बजट थोड़ा सा कम है तो वो आपको शायद से 75 या फिर 80 तक देखने मिल जाएगा। वो भी completely P S five ready TV है। गेमिंग के लिए लेना चाहते हो, बजट लिमिटेड है, तो आप The Frame 2020 वाला भी कंसिडर कर सकते हैं। Flipkart पर वो आपको मिल जाएगा। पिक्चर क्वालिटी में 2021 और 2020 में डिफरेंस नहीं है और फीचर्स भी ज़्यादातर जो है वो सेम ही है, बस थोड़े बहुत चेंजेस किए गए हैं 2021 वाले मॉडल में। तो 2020 वाला मॉडल भी आप कंसिडर कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट टीवी मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा इस कैटेगरी में वो है सोनी 8000H। जी हाँ दोस्तों, ये जो टीवी है ये 2020 में लॉन्च कर गई थी। काफ़ी अच्छी टीवी है, सर्टिफाइड एंड्रॉइड टीवी है सोनी की तरफ से। आईपीएस पैनल यहाँ पर आपको देखने मिल जाता है, काफ़ी बेहतरीन पिक्चर क्वालिटी। देखिए सोनी टीवी की एक खास बात ये होती है कि यहाँ पर आपको जो पिक्चर प्रोसेसिंग है वो काफ़ी अच्छी देखने मिलती है, मोशन हैंडलिंग टीवी की काफ़ी अच्छी होती है, फोर के अपस्केलिंग भी काफ़ी अच्छी होती है। तो यहाँ पर आप सोनी की इस टीवी को कंसिडर कर सकते हैं। ये टीवी आपको Sale के दौरान एटी टू थाउजेंड रुपीज़ के आसपास देखने मिल जाएगी। इसके बाद अगर आपका बजट थोड़ा सा और कम है देन उसके बाद आप सोनी एक्स सेवेंटी फोर एच को कंसिडर कर सकते हैं। ये Smart tv 2020 की लेटेस्ट एंड्रॉइड Smart tv है सोनी की तरफ से। इसका जो 55 इंच वाला वेरिएंट है वो आपको सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा, जो कि काफ़ी बेहतरीन डील है और आपको ये मिस नहीं करना चाहिए। तो Sony X seventy four H best है सिक्सटी टू के प्राइस में। इसके अलावा जो अगली टीवी मैं आपको रेकमेंड करूंगा वो है सैमसंग क्रिस्टल फोर के। अगर आपका बजट और भी लिमिटेड है तो आप सैमसंग क्रिस्टल फोर के प्रो को कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो टीवी है ये आपको fifty five to fifty six thousand rupees में देखने मिल जाएगी। वी ए पैनल यहाँ पर आपको दिया गया है एंड ये कंप्लीट Smart tv है, सारे स्मार्ट फीचर्स आपको टीवी में मिल जाते हैं, पिक्चर क्वालिटी वगैरह भी यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है। इसके बाद अगर आपको आईपीएस पैनल वाली टीवी चाहिए बजट में तो देन आप L G U P seven five double zero या फिर U P seven seven two zero को कंसिडर कर सकते हैं। सेवन फाइव डबल जीरो में आपको नॉर्मल रिमोट मिलता है और थिक जीरो थिक बेजल्स मिलते हैं, और जो सेवन सेवन टू जीरो है उसमें आपको थिन बेजल्स और स्मार्ट रिमोट दिया गया है। और जो एल जी की टीवीज़ हैं वो आपको यहाँ पर Sale के दौरान फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़ तक देखने मिल जाएंगे। तो ये है कुछ बेस्ट टीवीज़ प्रीमियम कैटेगरी के जो कि आप बाय कर सकते हैं इस Sale में। अगर आपका बजट इससे भी ज़्यादा का है और आप और भी प्रीमियम टीवीज लेना चाहते हैं तो आप मुझसे खुद पर्सनली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली सजेस्ट करूंगा। इन सभी टीवीज की बाइंग लिंक्स मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। I hope ये वीडियो लास्ट मोमेंट पर आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। हेल्पफुल रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी सेल्स में और जितने भी Deals and Offers हैं उन सब के लिए मैं वीडियोस लेकर आने वाला हूँ, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।